लेनला तॉमिल स्मॉवाइए लेकों नुकोलियर फोर्स कि नुक्लियर फोर्स किया होता है मैं ये समझना थे तो आपको मैंने बताया था कि चोटे से नुकलियsu के अंदर में वह। था प्रोटा वार्त रेंगे लेने क्यानि fingers प्रोटान और और नीटाउन आपकें गलाइन रहते हैं उतने से नुकलियस के अंदर रहते हैं तो आधा वा करें रिपल्सन् के आज समें इसका मतलब यह हुआँ कि जरूर एक अर फोर्स में जो उन्ट रिपलरशन से भी स्ट्रॉंग एक्ट्रएक्शन का फोर्सो जिससे कि प्रोट्रों awan प्रोट्रोण और नुट्रोण नुट्रोण को उतने से चोटे जगह में नुकलियश के घितर उसको यह से बाइन्ड करके रख सकते हैं है जो उसे अब नाम देते हैं नुकलियर पर भी थैसे नुकलियर फोर्ज जो नुकलियरंक डिसार च्थार पर動 सारे करके रखने का काम करता है उस फोर्स को नाम देते हैं हम नुक्लियर से बासना भी तो में के नोट लेख लो लेख लो लेख लो सभी लोग लेख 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 ले that binds the protons and neutrons together inside a tiny nucleus. इंसाइड है, tiny nucleus. स्कोटी से nucleus के भीकर में, proton, neutron को आपस में bind करके रखने वाला strong attractive force को हम nuclear force बोलते हैं. अब हम पढ़ेंगे, इस nuclear force की properties क्या क्या होती है? तो लिखो, properties of nuclear force. हम इसकी properties की बात कर रहे हैं. इसकी हम properties की बात कर रहे हैं. फसलिको, फसलिको, इस्टोंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगे यानि कि nuclear force जो होता है, आप ये बोल सकते हो कि सबसे strongest force होता है, पुरे वर्ड होता है, सबसे strongest, लिख लो, पुरे नेचर में ये सबसे strongest force होता है, कैसे बोल सकते हो, कैसे बोल सकते हो, आगर मैं इसको comparison कर दू, तो gravitational force, electric force, और nuclear force, अगर मैं ये तीनों को compare करूँ, तो ये पता है क्या आता है, अगर तुम gravitational force को one rank देते हो, तो electrostatic force, 10 to the power 36 times ज्यादा होता है, तो चो अंधाजा लगा लो, electrostatic force, the gravitational force से कितना strong होता है, वो यहां से clear दिखा है, कितना ही नहीं, ये तो electrostatic की बात ही, इससे भी strong force होता है, nuclear force, और वो कितना होता है, वो इससे भी कमचे कम 100 गुना ज्यादा होता है, यानि की 10 to the power 38 times, 10 to the power 38 times होता है, ग्रेकस्नल का, एक हैं, clear हैं, तो nuclear force is a really very strong force, एक हैं, चलो, second लिखा पाभू, लिखा, short range force, 2nd लिखो, short range force, अजळी मैने आइटम का homework दिया था, पुरह दिया था, आइटम का homework दिया था पुरह, पुरह, पुरह दिया था, एकॉरस, पुरह, उससे पुरह, पुरह, जिससार, ने खालो संविट्क पर्दिया, जियास, अच्ह परफ, चलो, जिखे बक, है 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 लिग salt रेंज फो को मैं अमुग हो अब कल एक वह सोटो और नहीं करते यह बहुत ही aaf इजर उनकोष सोर्ष नोल्टर वोल्टर, ऊगर तरधुस हब रहा दोगें सालि किकलवोर रम्य, दुर्टरएग का मैं निक कहता, चुल कुल हो, रात रधुनّ, रात रधुन्य, रातत रात रह particul…ट रहार हुद रहा हों। रह अप्ट to a very short distance of about very short distance of about two to three fermi meter two to three fermi meter two to three fermi meter from a nucleon from a nucleon clear इसके वाल लिखो next लिखो variation with distance next लिखो variation with distance variation with distance इसको मैं एक ग्राप बना के दिखाता हूं इसको मैं एक ग्राप बना के दिखाता हूं इसको मैं एक ग्राप बना के दिखाता हूं यह आपका potential energy है और यह आपका distance है ठीक है अब आपको पता है आपको पता है कि इसका ग्राप जो आता है वो ऐसा आता है ऐसा आता है ठीक है potential energy और distance के बीच में ग्राप आपको इससे आता है और आपको पता है कि potential energy और displacement यादि एक के बीच में जो slope होता है वो अपको बताता है क्या बताता बाबू बताओ याद है भूल गया बताया था ना मैने बताया था yes or no पर पावर इनर्जी में प्रहा रखाए ठीक है तो देखो यह आपर तो यहाँ पर slope क्या हो जहाएगा और यह जो आया है इस पॉइंट पे इस पॉइंट पे इसकी पोटेंशल इनर्जी मिनिमम है क्या है पोटेंशल इनर्जी इसकी मिनिमम है पोटेंशल इनर्जी इसकी मिनिमम है पोड़ेशल लटगी मिनिमम होने का मतलब क्या होता है यह इस्टेवल है यहां के अगर इसके तुम और नजबीक लेकर आते हो नुपलियोंस को तो वह दोनों रिपेल करेंगे और अगर इससे तुम दूर लेकर जाते हो तो क्या होगी हो आई ट्राइक करेंगी दिया हो यहां पर वो इस्टेवर में जिस तो इसके प्राइब करेगा अगर दूर लगए जाते हो तो आट्राइक करेगा एक यह चीज़े लिखनो and this distance is called R0 this is called R0 okay next लिक बाभो fourth point is called सरे इतना strong force कहां से लागने इन स्कार वम सुदेश की नुट्रोंग सुदेश को बांड करता है अगर इतना नहीं होगा, तो इलेक्ट्रेस्टाटिक फोर्से कारणी क्या होगा, वो रिपेल हो जाएगा, इक जिस्जी नहीं कर सकता, नुकलियर, है कि नी? तो उसको बांद के रखता है, तो जरूर इलेक्रोस्टाटिक पोर्से भी कोई बड़ा पोर्स होना चाहिए उसे को इन लोगों ने अगर रह रहा है, तो हम लोगों ने बोला कि तो अगर मुश्ट भी एक पोर्स अच्टिंग इन बेटीन थे नुकलियों आऐ रहर होना लोगों लोगों बड़्ी जलेक्र k Вас आख टींगों लोगों anche लोगों झाच्टिंग वही हूच्टिंगी थे रहर रह नेख़ UP l coronavirus आख worship प्रोणिग रह रह 55 चाहिए लोगो चार्ज इंडिपेंडेंडेंट करेक्टर आज शुल नहीं ता रागना पर सानों भी तो नहीं है सर था था, किकने में सब सर टेन टेन ओक्लॉक अज़े टेन ओक्लॉक कर था आप शुल नहीं गई नो सर आज नहीं अच्छी बात है चलो पर लिख दिया चार्ज इंडिपेंडेंडेंडेंट करेक्टर ठीक है कर्क इंडिक्रीफन स्व्भ थे मतलब क्या हुँका डॉन के बीछ नुक्रॉन के बीछ d up ओर उस्याब कोई जने लोगा यहमें नहीं कर HIV कि प्रों प्रोंद बीछ लग रहा है जैसे मैं यहां पर जबाता हूं आप लोगों को कुछ more its ऐसा कुछ नहीं है, ओपन है, जो भी प्रहाए जारा, सेम बैश्यों प्रहाए जारा, इक्कोल ही, it doesn't matter, मैं क्या मानता हूं आप लोगों को, नुकलियोंस मानता हूं, इस्टुदेंट मानता हूं, आप लोगों, बिल्कुल इक्कोल प्रहाता हूं, वैसे ही आपर ही, लोगों, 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 लोग कि अधिए प्रॉट्रेशन का मतलब क्या हो गया यह जो नुकलियर फोर्ट लगता है वह अपने बिल्कुल पार्च वाले नुकलियों से फोर्ट लगाता है ऐसा नहीं कि दूर वाले को भी लगाए नहीं ऐसा नहीं लगाता है जैसे परिजांपल अगर मैं बात करूं तो यह प्रोटाउन है और यह नुट्राउन है यह प्रोटाउन है तो यह जो फोर्ट है इनके बीच में तो लगेगा लेकिन इनके बीच में नहीं लगता है नहीं दूर हो गया है तो उतने दूर वाले कि पर नहीं लगता है जो फोर्ट लगेगा वो बिल्कुल क्लोज वाले पर लगता है दूर वाले पर नहीं लगता है तो लुकलियों इम्टरॉट विट ओनली नेवरिंग नुकलियों रियाट इन्टराक्स विट नुकलियों इंटराक्स विट only neighbouring nuclei, nucleon only neighbouring nucleon बासना जया so next लिखो so next लिखो spin-dependent character next लिखो six लिखो next लिखो spin-dependent character लिखो spin-dependent character spin का मनलब क्यो होता है बाबू? मैंने बताया था कि कोई भी पार्टिकिल जो होता है मैंने पार्टिकिल है तो यह अपने आक्षिस पर यह घूम सकता है अर्थ के तरफ ठीक है? और दूसरा जो nucleon से इसके भगल में वो भी घूम सकता है ठीक है? अपने आक्षिस पर रोटेट होना घूमना जैसे तुम्हारा आर्थ अपने आक्षिस पर क्या कर रहा है? इस्पिल करता है अपने आक्षिस पर भी रिपेव करता है तो इस पर भी डिपेव करता है अगर दो नेवरिंग नुकलियोंस अगर दो नेवरिंग नुकलियोंस तेम डारेक्षिन में अगर यह clockwise तो यह भी clockwise, अगर यह anti-clockwise यह भी anti-clockwise, अगर σपील कर रहा है, same direction में, तो उसके हम बोलते हैं Parallel, ड़िकर कम्हों से parallel radius, और अगर अगर clockwise यह धिसना anti-clockwise है, तो उसके हम means, anti-parallel, क्या बोलेंगे tea, anti-parallel radius, ठीक है, अब यह depends पिडिंट कैसे करता है वो लिखो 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 इसको बना करके लिखो लिखो the nuclear force between the nuclear force between two nucleons two nucleons having parallel spins having parallel spins is stronger than parallel spins is stronger than that of between that of between two nucleons having that of between two nucleons having having anti-parallel spins anti-parallel spins okay anti-parallel spins so तो उनके बीच में nuclear force relatively weaker होगा और अगर parallel spin हैं तो उनके उन nucleons के बीच में nuclear force relatively stronger होगा बास में आगे सबको clear है चलो next लिखो next लिखो next लिखो next लिखो बावो exchange forces exchange forces exchange forces का मतलब यह होता है एक Japanese scientist था क्या था एक Japanese scientist था Japanese scientist का नाम था Yukawa क्या नाम था Yukawa Yukawa ने बताया कि दो nucleons के बीच में जो nuclear force होता है उसका रीजन यह होता है कि nucleons के बीच में nucleons के बीच में exchange of particles होता है small particles क्या होता है exchange of क्या होता है बगो particles होता है बिल्कुल छोटा पारिजन अपसोचो एक तो neutron खुद छोटा है neutron की बाद छोड़ो जा nucleus ही छोटा है nucleus से छोटा neutrons है और यह क्या बोल रहा है nucleons भी अपना particle को lendin करता है अबसे वो कितना कर रहा होगा वो कितना कर रहा होगा है ना लेकिन करता है भाई साब है ना सब का अपना अपन लेवल से काम होता है नहीं जिस्तुम बोलतों ना अपने मुहले में colony में घर होते हैं है ना के कि साथ अपको सर्प्राइज हो एक फॉ tTrask कि का इतिक हो टाई पिरा ने गई और व्हें वीडिए चीटी कोटा आपना खर ओता है इस आता है कि ढाफा मि के अपने लेबल में कुछ पाइब करता है इसका रीजन बताया उन्होंने इसे तरह रेजनㅋㅋ पाइब युक्राइब युक्राइब युक्राअब ray MAL पाइब Liberty कि अकलिए नुकле Arts पो इकलिए रूख बाइब आज dragging allה तो अकलिए ग्यों में तो डंवर रीकलया आज हैS और वने कह बाइब्स कि अजन है between two nucleons, arises from the constant exchange of, arises from the constant exchange of particles, constant exchange of particles, called mucleons, called mesons, particles, between them, mesons, between them, mesons, between them, mesons, between them, So clear, Ayatollah, this was said seven, eight, non-central forces, eight, लिखो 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 कि नॉन सेंट्रल फोर्ट अभी तक जो मैंने पुड़ाया था आपको इलेट्रोस्ट्राइटिक फोर्ट ग्रेविटेशनल फोर्ट वो क्या होता है जो पार्टिक्ल के बीच में जो फोर्ट लगता है जैसे माले जाई यह बाद कि अब इनके बीच की डैटेशनल फोर्ट की बात करने हैं तो इनके बीच की जोगरटेशनल फोर्ट खोता है वो इनके शेंट्रल को मिलाने वाली लाइन के लाउन पार्द मत Авamental गें लगता है and that's why it is called Central Force That's why it is called Central Force नेकिन Nucleons के बीच में जो Nuclear Force लगता है यह जरूरी नहीं कि वो Central के लॉग लगता है यह Force, Nuclear Force इधर से भी लग सकता है इधर से भी लग सकता है As I mean Clear है? Non-Central Force यह कैसे भी लग सकता है Not Compensory यहां से लग सकता है लेख लो सभी लोग अच्छे से तब ले उतार लो बाबू फास्ट झाल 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 को यह कर दो इंहां है अगों है को अजय को प्रोपार्टि जओ नुकुलियर फो यह अगारा है यह था हमारा properties of nuclear force, ठीक है? Now, next topic हम अगे बढ़ते हैं, next topic लिखो, mass defect. Next topic लिखो, mass defect. Next topic लिखो, बढ़ते हैं, next topic लिखो, miss लिखो, mass对ूप रही हैं, so vitamin EHe calm and झाल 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 कि तो सदीес,ंब लेग thoughts? अरह रूपब मुहाँ पेड़ात जो चुछिन ग्रासुट हैं तो कोर्स कहां पहुछ Install? टो पीछे तो नहीं है कि एक झाहिए वहाँ पर क्या चल रहा है? प्हुनाइए पफ़ण सोगता लेख्टेशन यह हैं यह सूजा, सीक्वें, वई शूजा लो dedic पीच्छे करना एन णरीग की आगे है। तुछ तो नहीं है ना पीछे नहीं है और उस्का कुर्ट कहा पर चल रहा है उससे बात हो रहा है for पाहुल नास्पेश? क्या पोच्छा है वहाँ पे? माइनेटिक खातामों के पूस्ता, इलेक्ट्रो माइनेटिक सावस्ता है अभी वहाँ पे है? यहाँ पे मानपुर नहीं है कि कोटा में चलागे? सल्गेर पे वेरी गुड़ अची बात है तो उसका जो कोश्टन आता है वह तुम लोग बना पाते हो कि ने बना पाते हो? क्या सथ? हाँ? एस वेल? जो वह सब वह कोश्टन बना रहा है वह सब कोश्टन बन पा रहा है तुम लोग के तुम लोग को नहीं बन पाता है? बन जाता है बन जाता है ना? इसा तो नहीं लगज़ा ना कि मैं विर खोटाई चिला जाता तो अच्पल करो अच्छा करो सब्सक्राइब नहीं में एक भर यह इसी तूल नग बन जबशा हो गाना तो अच्छी बात है अच्छा मुल्ट ड़रगी करो पाइव का निससे बेवस्ता हो गया अगर आता पी दोर लगा लगा उसका यहीं पर हो गया हो अ खर दिखेक्ट मार्च डिटेक्ट क्या होता है रिए समझे लिए छाग जैसे इसका है मासेट 200 बिज्ट ऑर इस एक का मासें हैं जाव प्रवा मेरे मार्कर का मांच माल लेगाए 200 ग्राम है इस ट्रोड का मांच माल लेगाए 50 अब यह दोनों को मैंने क्या किया अब इसका मार्च कितना होगा बताओ 250 250 विदॉट इनी डॉट इनके एक मार्च विल बेट 250 ग्राइश है लेकिन पता क्या है यह थोड़ी से प्रॉलम आ जाती है इसमें नुकलियस में जैसे माल लेजाए एक नुकलियस है जिसमें 5 नूट्राउन है और 5 प्रोटाउन है अगर मैं बोलूं कि 5 नूट्राउन का 500 ग्राम मास है ठीक है और 5 प्रोटाउन का मास है 470 ग्राम और ग्यामपल्स और ग्यामपल्स समझने में असानी हो तो अगर इन दोनों को मिला करके नुकलियस में डाल दूँ मास हो जाना चीए बताओ बाबू कितना चीए कितना हो जाना चीए कितना उना चिए 970 970 फाश बोलो जैसे लगा कि इने समयसन भूल गया जोड़ा भूर को नहीं गया कितना हो जिया बड़ो 970 ग्राम होना चिए कितना होना चिए 970 ग्राम हो जाना चिए अना चिए अले बता क्या है जो प्राक्टिकली देखते हैं इसको तो देखा गया कि भाई यह 970 नहीं है यह निकला 968 ग्राम और जांप पड़ क्या हुआ 500 ग्राम 470 ग्राम को जब मिला करके नुकलियस के अंदर रखा गया तो काईदे से होना चीए था 970 कि बच्चा भी बोल देगा लेकिन क्या हुआ जब यह मिल्क्षोकर के नुक्लियस के अंदर नुक्लियस बन गया तो क्या हो गया इसका मास निकल क्या रहा नाइन सिच्छी एड़ ग्राम यह कैसे संभव है लेकिन यह रियली होचा है आपन में तो यह भाई सार यह तू ग्र कहां चला गया यह तू ग्राम कहां चला गया तू ग्राम कहां चला गया तू ग्राम क्या हो गया यहां पर लॉस हो गया इसी को बोलते हैं मास डिफेक्ट इसी को बोलते हैं मास में डिफेक्ट आ गया मास कॉंसेंट रहना चीए था लेकिन यहां पर क्या हो गया कुछ मास क के क्सुन हो गया है किjas इसी को बोलते हैं मार्क बिश्स के है आप लिखोगे है माइनास डेल्ता एमिजिक कुल टू क्या लिखोगे है मइनस¬ लिखोगे ऐसा ऐसा लिखोगे या नहीं लिखोगे और यह माइनस क्या दिखा रहा हूं मैं माइनस क्या दिखा रहा है माइनस दिखा रहा है लौस इन मास और इसी को बोलते मास डिफेक्ट इसका अप्राइप इसका इसका अप्राइप पर आप्राइप एक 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 एलिमेंट कोई नुकलाइड है कोई नुक्लाईड है X इसका मांस नमबर A है और इटोमेक नमबर Z है तो काईदे से इसमें नमबर अप्रोटॉन उतने हो जाएंगा बाव आग ए Тем ऑर बताओ A- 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 A-2 A-2 very good अच्छी वात है तो ताइदे से इस नुकलियस का मास कितना होना किये कितना होना किये बाभू तो मास ऐसा लिखेंगे MP into Z कर दू मास of one proton into Z पलस मास of one neutron into A-Z ताइदे से होना किये नहीं होना किये मास नुकलियस का नुकलियस का कामास होना चाहिए नहीं होना किये करते हैं तो वो क्या निकलता है फोक्त कर से थोड़ा सा कम निकलता है उस से थोड़ा सा कम निकलता है इसको भोलेंगे माइनस देल्टा-M यानिकी मास दिफेक्ट भोलेंगे क्या भोलेंगे बाभू? इसको हम भोलेंगे मास दिफेक्ट भोलेंगे क्या भोलेंगे इसको भोलेंगे हम मास दिफेक्ट भोलेंगे किसी को भी किसी को भी किसी को भी किसी को भी अब तुहेर कितार लिया ठीक है अब सवाल ये उठता है किसर ये माश जो कम हो गया ये कौन बंदर खा गया वई माश कम हो गया तो ये माश गया कहा तो मैंने आपको बताया था आइंस्टेंज का माश इनर्जी ग्लेसिंटी क्या पढ़ाता है जैनि कि ये माश लॉस जो होता है वो कोई खा नहीं जाता है वह इनर्जी के फॉर्मेट कि शन्बश गारिट और ऑजब रिजी हो गाएं जब इनर्जी हो गया तो क्या हो गया? इनके बीच में बॉंडेसन बढ़ गया मैं दानों जब कुछ खरचे हो जाते है यह उआड़कों हो जाते हिएं आप दो दोस्थों कुलो इंतर याथ इधर सुनो पिटहाँ इधर सुनो इंतर इधर सुनो मателя माला संहे दो दोस्थ हैं हमारे एक खानाम पुन्नु है दुसरा के खानाम मुन्नु है क्या नाम ही बबोन रगरकसर हास्रा आए किया नमने बताओ सीमा और आशिका अब है अब है अब है और किसे असाब माई दो दोस ने टुन्डू एन मुन्डू ठेक है अब दोनों नो क्या किया बोला बाई चलो बिजनस करें थेएं कीव राए दोनोंiter करेंगे pixel और्स सक्टार्ड करेंगे अब जोनों को आए कि मिटिंग के लिए कि सीडी पर कापे शीजिडी इसे शीजिडी नहीं है कोई भात में होटल में में मिल दो हैना है यह है है वह प्रूद पिजार पुद्धा नो कि दो कि दो मिटिंग वाई साहब है ना लेकि पीजा नहीं खाए उन लोग एक कोक मंगा लिया छोटा वाला अउनली कोक है ना अब बात बात में ऐसा हुआ बात करते करते बात भीगड़ेगी तो क्या हुआ माली इसको लगा कि भाई हमको बिजनेस नहीं करना चीए तो तुम लों ने क्या वोला भाई ऐसा करो यह कोक का पैसा में देता हूं दोस्तियारी पे बात खतल करें बिजनेस नहीं होगा अब अगला दोस्त फिर चाहे दूसरे अच्छे अच्छे दोस्त अब बता रहा है क्या ना मता है तुमें अब भाई और गुट्डू अब बिजनेस चलेगा चलेगा इसमें स्थेल होने का कोई चांस ही नहीं है अब क्या हुआ दोनों आये है ना दोनों ने बिजला भाई अब बिजनेस करते हैं है ना उन्हें पीजा हुजा फर खा लिए पीजा हुजा खाने बाद गए ओफिस में है ना आप पूरा सब खरीद लिए पूरा था खरीद लिए उनलों है ना फर्मीचर डोकुमेंट्स फाइल प्रिंटर लाट्टॉप जो एक पर का लट्टॉप लेकर आगये युज़से तो लाट्टॉप लेकर लिए जो बड़ा बड़ा एपल का फोन मुबाईल फोन मंगवा लिए ए जो खरता हो गया इनका फोर लख्ष हो गया इतनों गया है वो लट्ट खर्च हो गये बाकी उपता इनके पास फिक्स लेक्ट वो कैपिल बच गया दिन्यां फ्रो करने के लिए अब इन लोग ने बोला किसी का मूड ये धी खराब हो गया कि भाई ये काम करते यार छोड़ो यार नोस्क नहीं वरा ये पाल्टुका काम है यह नहीं चल पाएगा ठीक है भुडू मोला भाई मैं तो जा रहा हूँ ब ओल्लीवूद इस चोड़ा मोड़ा बिज्च में नहीं कर रहा है अब है अब है अब है क्या बहला भाई चलागा भूड़ो पैसे बहला पैसे लगे भई चार लाक रूपी है अब है चाम करो एक पलका लेटो बेख दो चार लाक का समान एक लाक में दिखेगा सब्सक्राइब और लाग कर देखने जिदेगें? तो पजास पाराग कर लेंगे, यांप आप शुर्म पाथ लेंगे, जाओ. कितना लौस वजाएगा बागू? इसने फूरा लौस दिख रहा है सबको. देडे लाग कर लोस हो जाएगा? तो बोलता है भाई ऐसा है नहीं टूट रहा है क्योंकि इतना पैसा लॉस हो चुका है क्योंकि लॉस हो चुका है कहीं लग चुका है अब यह बिजनेस कभी टूटेगी जब सीमा और स्रेया कि दोनों आके बोलते हैं कि दोनों फ्री हो जाओ यह पूरा ओफिस मुझे देगे हम दोनों समाल रहेंगे अब पूरा चार लाग जो तुम्हारा नुक्सान होगा है तो चार का चार लाग मैं तुम्हें देखेंगे बंब्ब명 करेगा हां रेक जाल और आप तुर जाएं फिर थन फटापडे आ 강ष्या नियहीं लगेगा तुम्हें तुब्नी टिकल्स व्लाइट आगगा और प्लाइट को प्लाइट sentence बंबय करेगा अं मिंदे यहां पर क्या हो रहा है यहां पर करने का मतलब यह हो रहा है कि यह जितना ज्यादा लॉस होता है विजनिस दिल चुटने में उतनी ही प्रॉलम होती है क्योंकि लॉस ज्यादा होने का दर है आजानी से आदमी अलग लग महीं होना चाहिए ठीक वैसे ही इसमें भी होता है अगर निट्रोन और प्रोट्रोन दोनों मिल करके एक नुकलियस बना और यह इसके बनने में मास डिफैक ज्यादा हो गया है तो यह इतने आथानी से नहीं प्रॉलम हो सकते हैं तो बिने चाहिए बढ़ेगा अलग होना तक है जो कि बहुत ज्यादा लॉस होग दिनीस पड़ा मुला होता तो हो जाता है लेकिन ज्यादा होने से क्या होता है उतना ही क्या हो जाएगा उतना ही वो जो दोस्ती है जो बिजनेस दील है उतना ही वो इस्ट्रॉंग होता है तरहने का मतलब यह हुआ कि जितना ज्यादा मात बिखेत उतना ही ज्यादा इस्ट्रॉंग डिए उतना ही ज्यादा के और वह स्ट्रौ जौगा ओगा तै है उतना ही ज्यादा नुक्लिट्नी के लिए है कि इनी जितना ही यह तुटेने वाला अब जब नब आपर यह उठता है कि यह जो मास्ट दिफेक्स हुआ है यह मास्ट डिफेक्स जो हुआ है यह कौन दिया है इसमें पाच नुकलिए इसमें Z number of protons है और A minus Z number of neutron है और मास्ट इतना हुआ है डेल्टा म यह लॉस है यह लॉष है दीजनेस का लाउस है यह को यह सब मिलने दोस्तेंद नहीं दे रहे है अब पैसे कौन देगा जिसका देख है ना बड़्डेबॉय कहा है वाई केमेंड करो कि यह ना बील आ गया यह कब बहुता यह पार्टी मोड यह पार्टी नहीं यह बिजनेस बील है यह पर जितना खर्च का होगा जितने लोग रहेंगे उससे भागा पड़ेगा है अना माल देव बील आ जया बाई 500 बेता लौश तो यहां पर क्या हो गागा अगलटा एम मास्का लॉस हुआ है पूरे नुकलियस में और इस मास्क भी टाइन खर्च करने वाले लोग जिसे लोग है लोग आ की लोगेन नहीं कितने लोग इस नमबर के बडार मांस के बार, तैनी delta m जो mass loss हुआ है वो कोई एक particular neutron या particular proton पूरा खर्क नहीं किया है वो सभी लोगों ने फुरा खुडा mass को contribute किया और वही loss हुआ है तो delta m mass का loss हुआ है A number of nucleons के करद और सभी लोग country किया इसको बोलते हैं इसको बोलते हैं इसको बोलते हैं बाबू क्या बोलेंगे इसको इसको बोलते हैं इसको बोलते हैं इसको बोलते हैं पायकिंग फ्रैक्सम इसको बोलते हैं पायकिंग फ्रैक्सम समझ में आ गया है इसको अभी बुड्डू और अभे में लगा हुआ है इसको जब करते हैं प्राहा जांगों क्या हो गवाबू इसी को बोलते हैं प्राइटिंग फ्रैक्सम देल्टा एम्वाई ए जिसमा मास को लॉस हुआ और उस मास को लॉस करने के लिए हर नुक्लियाउंग को किस्मा कॉंट्रि करना पड़ा वह निकाले कि लिए कि लिए इसी को बो गया तारा नुपलियां उसको भोलते हैं पैकिंग नने अच्छा अब ये डिल्टा आप्टा ये ये डिल्टा ये लॉइओ दो और हुआ हो इनरी बनेगा एवा इनरी के फॉर्मल हुआ हो गया है कि यह देठील लॉस हो गया तो बाभू बताओ अराइब कितमा है था less पहुर्ण करकर बोलो वहां पर पति पॉल्टा में लिख्के वे चलो फार्मुलार अभी तुम्हारे लगता है पापा गे वह आड़ अड़ अड़ फिस्टेसं उनको पॉन करकर बोलो वहां पर प्रीशर मुल्टा है एक इसिक्वल इस्टा है एक इसकुल टू एंसी बोल देगा क्षून कर याए अब लिखाव रहेगा तो मैं याड़हे हैं। e is equal to mc2 कैना का बोल देगा, किन्हें बोल दूँए ? क्या होता है ? delta is equal to mc2 लोग टीसरी पर लिखे चलता, तुम दिमाकर अगरी मिलिपा रहो इस पारही हो, delta is equal to delta m into c2 ये energy का loss होता है ये क्या होता है ? ये energy का loss होता है इनर्जी के फॉर में लॉस हो जाता है नुकलियस में अब मैंने क्या बताया था आपको कि अभाय और गुड्डू ने जो बिजनेस किया था उसे चार लाख रुपे का फर्विचर आजया था इसके ताजया था कुछी आजया था अब उस बिजनेस को अगर तोड़ना है तो स पूरा का पूरा चार लाख देना पड़ेगा कि हम उफिस ले लेते हैं आपका अब लोग प्री होगे तभी उन लोग आपस में सेफ्रेट हो पाएंगे और नहीं तो सेकंड हैंड बेच करके लॉस करके हाना गुड्डू इतना बेवकूप नहीं है हाना कि लॉस करके बिन अच्छा यह जुपाओ बैठावा या ठीक है तो क्या हुआ यहाँ पर यह लोग थाने वाला में हैंगे तो क्या है इनर्टी लोग जो हुआ है यह पूरा-पूरा पैसा दे देती यह स्निमा-स्निमा तब तो बिजनेस चोड़ दी पैसा बाढ़ के अलग हो जाएंगे तो तो क्या होता बाबू यह जो इनर्जी लोग से यही रीजन है बिजनेस दील को आगे बढ़ाने का और तोड़ने का तो यह इनर्जी यह इनर्जी क्या करता है नुक्राउन और प्रोटाउन को यानि नुक्लियोंस को नुक्लियस के भीतर उसको बाइंड करके रखने का काम करता है क्या करता है इसको बाइंड करके रखने का काम करता है हाँ तो यह जो इनर्जी लोस हुआ है इसी के कारण यही इनर्जी इनर्जी को मैं बाइंडिंग इनर्जी बोल दो अगर आप लोगों को इतराज न हो तो तो यह जो इनर्जी लोस हो रहा है इसे को हम बोलते हैं बाइंडिंग इनर्जी उसको इंडिकेट करेंगे फूट में बीकी स्मॉल देटा इंडिकेटी हैं बाइंडिंग इसी इनर्जी को में बोलेंगे यख़ह नूकस्टे अंदर ही रहेंगे अज्गार माँस्य गें जिनक थी क्याक्याह्ट वाइंदिक थीनस डील में ? पूरा पैसा उब देस्ट टो नहीं हो रहा है? यह क्या गहाँ? यह भी कांट री होगा? क्या होगा यह भी country होगा यह जो energy है वो सारे nucleons मिल करके देगे तो पर nucleon कितना पड़ेगा country कितना होगा बाभू कितना पैसे country होगा तो country निकालने के लिए क्या करोगे delta delta m into c square by a और इसको हम नाम देंगे delta e bm क्या नाम देंगे इसको हम नाम देंगे delta e bm इसको हम बोलेंगे binding energy per nucleon क्या बोलेंगे बाभू इसको बोलेंगे हम binding energy per nucleon बोलेंगे यानि कि हर nucleon का हर proton हर neutron का इतना energy इसलिए वो सारे नुकलियों एक दूसरे से जूर करके इसको कहानी समझ में आई है कि भूल गई है यह बाभू डेल्टा एम निकालने का तरीका होता है जेड इंटू MP पलस इसको माइनस जेड इंटू MN यह हो गया पूरा अलग अलग का इसमें से क्या करोगे मास ओफ नुकलियर इसको माइनस कर दोगे तो यह हो जाएगा मास बिटर और इस पूरे को जब मैं मल्टिप्लाई कर देंगे सी स्क्वेर से तो यह निकल जाएगा डेल्टा इदी बाइंडिंग इनर्जी और इसको जब मैं डिवाइड कर दूंगा इस फॉर्मूले को लिखने में दिक्टा थे किसी को किलियर है बतावाँ जखने में बड़ा लग रहा है पंगा रहा है सबको है अभीन पंगा यह सब्सक्राइब कर दूंगा यह सब्सक्राइब इस में हाँ जीकेश हीरँ तोना रहा है अच्छा है इस में जीकेश धीरच सब्सक्राइब कर दूंगा यह सब्सक्राइब करद perfectly अबका छ्रुमूले कमश्राइब कर दूंगर्या इस नो प्रफिक छिग एकका जाजिजरिशू्ए सब्सक्राइब कर दूंग Carbon Lag इसको में बाइंडिंग इनर्जी पर नुपलियोन हम बुलते हैं बाइंडिंग इनर्जी पर नुपलियोन हम बोलते हैं तो यह हो गया हमारा है यह ओग सथा है कि बाइंडिन इनर्जी कमझ लिया है यह ओग पर यह इस इलिमेंट की कि प्थणी होती यह मुझे पता करना है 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 हगर है थैलियम लिफियम तुम्म पूरा केरियोडिक टेबल लोगों लिपैंच कंश्री मिलाथ करके रखा है है लेकिन इसके बैंडिग इनर्जी का नाम की बात नहीं कर रहा है यह कौन बताएगा है वीला तो बाइंदिग इनर्जी और डिश्कास करेंगे है तो नेच्स नग्स लिखो बाइंदीग इनर्जी करव नक्स बाइंदीग इनर्जी करव कुछ झाल झाल तो क्या होगे हमारा हम पढ़ेंगे भी Binding Energy Curve पढ़ेंगे क्या पढ़ेंगे Binding Energy Curve पढ़ेंगे यानि कि हम हर इलिमेंट का Binding Energy की बारे में चर्चा करेंगे खीक हैं तो बाबू मैं ग्राब बना रहा हूं ठीक है यह हो गया मास नंबर इधर हो गया इधर हो गया मास नंबर और इधर हो गया आपका Binding Energy पर नुट्लियों देल्टा इबीन है ना मेगा इलेक्ट्रोन वोल्ट में ले रहा हूं यानि कि यानि कि अलग-अलग मास नंबर का Binding Energy क्या क्या होगा मैं इसकी चर्चा कर रहा हूं बास में आगया है फिले रहें ठीक है इसका जो ग्राफ आता है इसका जो ग्राफ आता है वो जो कैसा आता है मैं वो सुन्जा रहा हूं कुछ ऐसा ग्राफ आता है I'm not good in drawing I'm not good in drawing but roughly मैं बता सकता हूं कि इस चर्चा ग्राफ आता है ठीक है याँ पर हैड्रोजन लेलो ठीक है इलियम, लिथियम and so on ठीक है लिथियम निट्रोजन, कारबन अप्सीजन, सलफर, आइरन, ठीक है याँ इलियम अन्स पर है याँ अलग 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 इलिमेंट का मास नंबर के हिसाब से इसका मैंने ग्राफ द्रॉप किया है इसका मैंने ग्राफ द्रॉप किया है यह केवल और केवल शिजिक में काम नहीं आएगा झाम आएगा इसलिए अब जो आप लोग कर रहे हो डवल डेवल बेनिफिट का काम कर रहे हैं इसको किसी हालत में लॉश मत करो नहीं कि उसको काम आएगी जो में चेटर भी कफर करवा रहा हूं दूवल नेचर, आइकम, नुक्लियर्ट, नुक्लियाई, ये तीनों चप्टर का निस्त्री में भी पूछे जाएंगे, अधी मैं पढ़ाँ का रेडियो आस्टीविटी में, वो सेम पूछे जाएंगे, यहां समझे लोगे, वहां काम होगे, तुम्हारा, ऐसने हैं, अलिख टाइप करो, चलो, क्या होगे यहां पर, यह दखो क्या है, आइरन है, यह सबसे उपर का मतलब क्या हो गया, सबसे उपर का मतलब यह हो गया, कि इसके बाइंदिंग इनर्जी पर नुक्लियाउन सबसे ज़्यादा है, ऐसा बोल सकता हूं, आइरन दखो क्या है, उपर साइ से मैं बोल सकता हूं किसकी बाइंडिंग इनर्जी पर नुकलियोन जादा है जादा रहे इसको लिख लो 30-50-60 होता है इसका और कि इसका होता है हंड्रेड होता है इसका कितना होता है तु थर्टी ये होता है और अगर भ्यान दो अब यहां पर देख के बता पा रहे हो कि लगवग अगर यह मैं बोलू हूँ कि 40 और 95 के बीच में इस बीच में अगर मैं बात करूं तो इस बीच के मांस नंबर वाले जो इलिमेंट हैं उनका कि बाइंडिन अगरा बीच में आपका हूं की यह सब्सक्राइब झाल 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 जिसके बाइंडिक इनर्जी जितना जादा उतना ही वो इस्टेबल होंगे उतना ही जादा इस्टेबल होंगे तो इनकी इस्टेबलिटी क्या होगी ज्यादा होगी ठीक हैं इस्टेबलिटी क्यादा इस्टेबल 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 इस्टेबल् कि यह तो ले सिस्टेबल हो गए इनके नीचे वाले सारे और इनके बाद वाले भी सारे क्या हो गए ले सिस्टेबल तो यह क्या हो गए ले सिस्टेबल और यह भी क्या हो गए यहां भी ले सिस्टेबल हो गए तो ले सिस्टेबल कौन रहना चाहता है भाई आज की जमाने में तुम लोग भी लेशिटेवल नहीं रमाचाथें हैं नहीं तुम लोग भी चाहता है आयाइटी हो जाए है युश में नोफरी लग जाए बढ़िया फिर्कल हो जा आग तो अ कि दोचार फरादी लेलूं चाहर दोचार गोस्तों के भी जिफ्ट कर दूं कि नहीं है कि अब लोग चाहता है अभाई भी चाहेगा कि मैं तो एपल का लैप्टॉप फराडी सब गिप कर दें नहीं और अभाई अगर जो इस्टेवल हो लिया तो किसी को प्राइवेट गेड़ भी गिप कर दें तो क्या चाहता है हर कोई चाहता है इस्टेवल होना नहीं क्या चाहता है हर कोई चाहता है इस्टेवल होना इन लोग भी चाहेगा इस्टेवल हो जाए लेकिन इस्टेवल सैसे होगा अवाल उखना इस्टेवल कैसे होगा है तो इस्टेवल होने के लिए इनको इस्टेवल मे में आपंगे यह पर नो और यह जो ले सिस्टेवल इनको विसने में तो यह पर आपके इसंग में गयाops तो यह जो छोटे-छोटे जो है जो कम जिसका मास नंबर ड़ उनुको काम प्रत करेंगे कि एक दो दोस्त मिल ये आ पदो जिसा देंगे आप दोकी इसमा इस्टेंटेटी हो evitar I should आप में snaपड़ेगा रेका में लोगों को अंधोल को ज्वाइन हो करके यहाँ पहुचना पड़ेगा तब य må कि एक जिस की बातबर तो नहीं है इनको भूना होना है तो क्या करेंगे इनको तूटना पड़ेगा तो एक होना पड़ेगा लिए यह इस प्लीटप होना पड़ेगा और बन दो पार्ट में बढ़ गएगे इनका नमबर क्या होगा इनके बीचनागा तो फिर क्या होंगे फिर यह भी स्टेबल हो जाएंगे तो नीचे वाले को जूड़ करके करना पड़ेगा जादा वाले को स्प्लिट अप हो करके यहां पर आना पड़ेगा है अगर इस्टेबल होना चाहता है तो ये कैसा अगये दो होता है जोगान होता है गोए होता है तो उसको नाम नाम बोलते हैं nuclear fusion क्या बोलते हैं इसको नाम क्या देंगे nuclear fusion नाम देंगे fusion और जब कोई ज़्यादा मास नंबर वाला nucleus तूट जाए तो इस nuclear reaction को हम नाम देंगे nuclear fusion कि पर ख्रोगह भाभू कि नुप्टियर फ्यूजण और नुप्टियर फिजन हैं पता है कि याद रहेगा हिप नहीं मिला तेगा यह वाई बताए गार्ट न ऐसा को पीने वाला भी आता है जो पर आता है ना चोड़ा का बडल में तो वह क्या है वह पी के तुम खतम कर देते हैं नहीं तूटेगा और यहाँ पर क्या होगा जूड़ेगा नुकलियर फ्यूजन और नुकलियर फ्यूजन अगे बड़ें चलो तो यह था वह हमारा नुकलियर फ्यूजन और नुकलियर फ्यूजन ठीक है तो दिकत किसी को अप्टु है नहीं अच्छी वात है अच्छा अब यहां पर नहीं तो कोशन करवा देता हूं आपको ताकि क्लैरिटी आ गया अच्छा मैंने यह बताया है वन एम्यू वन एम्य अच्छा है तो 931 मेगा एलेक्ट्रोन वोल्ट इनर्जी उसे रिवीज होता है तो याद है आपको अब मैं एक दो कोशन करवा देता हूं आपको बनाने हैं किर मैं आगे बरूंगा है आपको इंग है तो यह किर मैं हूं एक है विक मैं आतरि है नह सक्ति आपको कि आपताया है किवाए ए झाल झाल चला बैट यह को इसके नमबर नाइन आपके स्क्रीश के उपर इसके नमबर नाइन बनाएगा इसके नमबर नाइन बनाएगा आपको बताना है बाइंदिंग इनर्जी क्या होगा वो बताओ सब्सक्राइगा कोश्चन नमबर नाइन सब्सक्राइगा झाल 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 पोसे नंबर नाइंग पोसे नंबर नाइंग पोसे नंबर नाइंग पोसे नंबर नाइंग झाल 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 है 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 जिसको 28 आया है उसका 100% करेंट करेंट है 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 देखो तक यह है आपको अल्फा पार्टिकिल लुद्हाथ ऑता क्या हलुद्व पॉद्व होता है हिलियम माक इनभ पूड एकवाटर्मिक नभ टू इना औरहुमसरफकॏ उसमेंसे क्या करते हैं इसमें से क्या करते हैं बाबू बताओ दो इलेक्ट्रॉन को निकाल देते हैं तो यह क्या बन जाता है तू पलस इसे को बोलते हैं अलफा पाटिकल यानि कि इसमें इसमें क्या होता है इसमें इलेक्ट्रॉन है इसमें इसमें कितना हो गया इसका मतलब यह हो गया दो प्रोट इसका मास काईदे से कितना होना चाहिए बताओ मास और प्रोटॉन दिया हुए 1.00725 फलस दो न्यूट्रॉन भी हैं इसका मास कितना होना चाहिए 1.00865 यह टोटल मास होना चाहिए लेकिन जब यह ज्वाइन होता है और नुकलियस बनता है उसका मास दिया हुआ है 4.002800 तो यह पर मास डिफेट कितना हो जाएगा बाबू यह जो कल्कुलेट करके आओगे उसमें से इसको माइनस कर देना जब तुम कल्कुलेट करते हो तो इसकी वैलू एरॉंड आ रही है 0.0180 इतना एम्यू आ रहा है और आपको पता है इनर्जी क्या होती है डेल्टा एम सी स्क्वेर तो 0.03180 इंटू 931 मुल्टिप्लाई करोगे तो यह हमारा मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट में अंसर आ जाता है और यह निकल क्या रहा है ट्वंटी एट क्या स्वाइट क्या स् इनर्जी डेल्टा इवी डेल्टा एम इंटू C स्क्वेर से निकल गया इतना एम्यू और वन एम्यू कितने होता 931 मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट तो इतना एम्यू कितने बराबर होगा मैं जिक्राइट हो तंटी हेके डिएक वैडिट्रॉन वोल्ट के अहां पर लगवर आ रादात एक अगर यह बन गया तुम लोगो को फेर हम लोग एक और कोस्ट्रॉन बनाती है हुआ है एक और कोस्ट्रॉन नहुत यहां पर हम लोग कोस्ट्रव्रोन क्यांव नम्杉ट लोग 11 जिख्राइब एलेवन इनर्जी पर नुक्लियोन और 40-20 काल्सियम नुक्लियुस तब लोग बनाओ ये कॉश्शन नुम्बर ये बनाएगा आपको निकालना है बाइन इनर्जी पर नुक्लियोन निकालना है झालना है झालना है झालना है जनलना है झालना है झालना को बनाम इनर्जी विकालना है झाल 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 येज़ पाइंट थाइब मेगा इलेक्ट्राउन गोल्ट बाकी लोगों का ये से माया और बाकी लोगों का 8.54 और कुछी को 8.54 पर सेवन एमे भी गुड जिसका भी अंसर 8.54 मेगा इलेक्ट्राउन गोल्ट आ रहा है उसका अंसर परसेंट करेक्ट है उसका अंसर परसेंट करेक्ट है ठीक है रानला आगे भी से लोगों का चलो अग्या आगे भारी हम लो नहीजो हाश नहींगो नाग्व नीजगो नुकलियर इस्टाइबिलिटी एंड अनस्टाइबिलिटी अब देखो मैं यह डिस्कुस कर रहा हूँ गया जो भी नुकलियर होते हैं वो कितना स्क्नाइबिल होते हैं या उसकी चर्का करकौ मैं यह यह बात करूं। कि अगर में एक ग्राफ रॉ करूं कि किसके बीच में नंबर ओ रुपक्रॉंटन के बिच में नंब़ोलोव प्रोटॉंस के इनके किसे इलेमेंट का अगर में graph ग्राय रहता हूं ब्लाब तो इसका graph काईदया से कह चीए जन्रली ये इक्वाल होते हैं नंबर उप्न नेट्रों और नंबर ऑफ अव्रोटों जन्रली इक्वाल होने चाहिए तो तो कर अगर इंकोल होंगे थो अगर दोनों उक्रॉख लेकिन पता है क्या होता है यह वाला राफ होता नहीं है होना है कि लेकिन होता क्या है नहीं ह devastate तक तो यहां से जाता है यह इसके वास क्या होता है यह घ्राफ भारा लो क्यों के तरफ बेंट यह po इसका मतलब क्या हुआ इसका मतलब सिधा सिधा यह मतलब हुआ कि यहां तग ?? नंबर नेट्रो इस नुक्लियस के वितर में पाफ प्रोटॉन अब क्या होगा तो अगर मैं एक प्रोटॉन की बात करूं इसको तो क्या करेगा इस प्रोटॉन को चारो प्रोटॉन मिल करके इसको क्या करेंगे करेंगे जुए नुक्लियस सेसे बार होता है नुक्लियर फॉर्स बहुत प्रोटॉन धीक होगाने गां में teens तो अज़ प्रोटॉन के वज़े से इन चारो प्रोटॉन का का ए likes nag nuclear force is stronger होने के वज़े से इस proton को बाहर निकलने से बचा लेगा अच्छी बात है बचा लिया तो बचा लिया लेकिं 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 यही अगर higher atomic number हो जाए जैसे 100 अब 100 में क्यों होगा बाबू इसमें 100 proton होगे तो अगर मैं एक proton की बात करूं तो बाकि 99 proton इसको क्या करेंगे और रिपेल करने की कोईशिस करेंगे तो पाच proton चार proton की जो रिपल्सन था वो तो बेचा रहे धिए जिल गया है लेकिन आप 99 proton का रिपल्सन पोई जिलेगा ठेकिन यह तो तफ हो गया काम यह तो बहार ही हो जाएगा तो गंतों यह क्या होता है यह रिपेल कर देगा और जब रिपेल कर देगा तो सारा patron क्या होगा प्रोट्हुर्टों प्रोट्हण के बीच में निट्रॉन निट्रों अंहेता थि प्र Remove करने में क्या करेगा और सब्सक्राइब कर देता है इसको कर देता है इसके वजह से यह पूरा नुकलियस भी आपको इस्टेबल मिल जाता है क्या होता है नुकलियस इसकेबल होता है इसलिए हाइयर एटॉमिक नंबर वाले इलिमेंट में नुकलियस के अंदर नंबर ऑफ नुट्रोंस जादा होना जरूरी भी है लाजमी भी है इस्टेबलीटी के लिए बहुत वाइदे मंदे हैं इसलिए वो इसकेबल होता है कि आपने तो सिंपल सी फंडा याँ देखना है कि हाईयर अटॉमिक नंबर के इलिमेंट में नंबर ओफ निट्रों ज्यादा होते हैं विच इस नेसेसरी